अज़कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल क्रिकेट एंगल पे मैं हूँ आपका दोस्त शुभम मिश्रा तो साउट एफरिका और इंग्लेंड के बीच तीन मैचों की बंडे सिरीज का पहला बंडे मैच खेला जाएगा 27 जनवरी को मैंगॉंग ओवल ब्लोम फॉंटीन में इंडियन टैम के हिसाब से शाम के साड़े चार पजे से यनि की 4.30 पीम से तो आज की इस वुडियो में इस पहले वंडे मैच के लिए मैंगॉंग ओवल ब्लोम फॉंटीन की पिच रिपोर्ट का कम्प्लीट एनालिसस करने वाला हूँ जहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि इस स्टेडियम के ODI रिकॉर्ट के हैं वहीं पर इस पहले वंडे मैच में दोनों कप्तान को टॉस जीत कर क्या करना चाहिए इसके लावा दोस्तों इस पहले वंडे मैच में मैंगॉंग ओवल ब्लोम फॉंटीन की पिच पर कौन से गेंदबास ज्यादा एफेक्टिव साबित हो सकते हैं वहीं पर इस पहले वंडे मैच के लिए ब्लोम फॉंटीन की वेदर रिपोर्ट क्या है और इसके लावा पहले वंडे मैच में दोनों टीमें किस प्लेंग 11 के साथ मैदान में उतरने वाली हैं तो इस एक वीडियो में आपको ये सभी जानकारी मिलेगी इसलिए दोस्तो ये वीडियो हने वाली है आप सभी के लिए का आफिजदा इंट्रस्टिंग और इंफॉर्मेटिव इसे लास तक जरूर देखिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा तो दोस्तो हम सबसे पहले बात कर लेते हैं पहले वंडे मैच के लिए ब्लॉंप फॉंटीन की वेधर रिपोर्ट के बारे में तो जो वेधर फोर्कास निकल कर आईए इस मैच के लिए वो काफी ज़दा अच्छी है जहां पर बारिश की फोर्कास्ट बिल्कुल भी नहीं है अगर हम टेंपरेचर की बात कर लें तो जो मैक्सिमम टेंपरेचर है वो 32 डिगरी सेल्सियस फोर्कास्ट किया गया है इसके लावा जो मिनिममम टेंपरेचर है वो 15 डिगरी सेल्सियस देखने को मिल सकता है ओवरॉल मुकाबले के दौरान मौसम पूरी तरीके से साफ रहेगा बारिश की आशंका बिल्कुल भी नहीं है ऐसे में दोस्तों हमें पहला वंडे मैच बिना किसी इंटरप्शन के पूरा होता हुआ नजर आएगा अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं फर्स्ट ODI मैच के लिए मैंगॉंग ओवल ब्लॉम फॉंटेन की पिच रिपोर्ट के बारे में अगर हम ओवर्ल ODI मैच के बात कर लें जो कि इस मैदान पर खेले गए हैं तो इस मैदान पर अभी तक टोटल 31 ODI मैच हो चुके हैं फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने 13 मैच जीते हैं जबकि एक मुकाबले का कोई रिजर्ट नहीं निकला था और एक match tie हो गया था average first innings का score 239 runs का है जबकि average second innings का score 196 runs का रहा है तो दोस्तों आप इन overall ODI matches के stats से clearly देख सकते हो कि इस pitch पर first innings में batting करने में या फिर second innings में batting करने में कोई ज्यादा difference नहीं है इसी वज़े से दोनों टीमों ने लगभग equal number of matches ही जीते हुए क्योंकि जो man gong oval blom fountain की pitch है वो एक काफी sporting wicket है यहाँ पर gain bas और बल्ले bas दोनों को काफी मदद मिलती है इसी वज़े से यहाँ इस मुकाबले में भी दोनों टीमों के पास बराबर मौका होगा मुकाबले को जीतने के लिए अगर हम recent ODI matches की बात कर लें जो कि इस मैदान पर खेले गए हैं तो जो last 5 ODI matches यहाँ पर हुए हैं उसमें से भी 3 matches first innings में बैटिंग करने वाली team ने जीते हैं और जिन दो मुकाबलों में चेजिंग टीम ने मैच जीता है वहाँ पर आपको first innings का score 270 तक बनता हुआ नजर आया था तो यह जो last 5 ODI matches के stats हैं वहाँ से आप conclude कर सकते हो कि अगर इस pitch पर first innings में बैटिंग करने वाली team 300 के उपर का score बना देती है मतलब सवा 300 के आसपास या फिर इसके उपर तो इस team के match जीतने के chances काफी ज़दा बढ़ जाएंगे क्योंकि 300 के उपर के score को chase करना यहाँ पर मुश्किल साबित होगा लेकिन अगर first innings का score 270 या 280 के आसपास तक ही बनता है तब फिर यहाँ पर यह score chase भी किया जा सकता है अब आप सोच रहे होंगे कि इस pitch पर medium scoring match भी होता है और high scoring match भी होता है क्योंकि जो शुरुवाती overs होते हैं first innings के वहाँ पर तेज गेंदबाजों को काफी ज़दा मदद मिलती है तो जब first innings में बैटिंग करने वाली team power play overs में 3-4 wickets गवा देती है तो उस case में यहाँ पर ज़्यादा बड़ा score पहली पारी में देखने को नहीं मिलता है तब फिर first innings का जो score है वो 260 या 270 तक ही रह जाता है लेकिन अगर power play overs में first innings में बैटिंग करने वाली team एक या दो wicket ही गवाती है तब आपको जो पहली पारी का score है वो 300 या 350 तक भी देखने को मिल सकता है क्योंकि power play overs के बाद इस pitch पर बल्ले बाजी करना काफी आसान साबित होता है इसके अलाबा अगर हम बात करने इस मैदान के overall ODI matches के कुछ records की तो जो highest total यहाँ पर बना है वो England का है South Africa के खिलाफ 399 runs for the loss of 9 wickets lowest total Zimbabwe का है South Africa के खिलाफ 78 all out highest total जो chase हुआ है वो South Africa ने किया है Australia के खिलाफ 274 runs for the loss of 4 wickets lowest total जो defend हुआ है वो Australia ने किया है South Africa के खिलाफ 203 run 6 wickets के नुकसान पर इसके बाद दोस्तों हम बात कर लिते हैं इस मैदान पर खेले गए overall ODI matches के scoring pattern की तो 200 से नीचे का score first innings में 7 बार बना है जबकि 200 से 249 के बीच में भी teams ने 7 बार score की है 250 से 299 के बीच में teams ने 9 बार score बना है और 300 की उपर का score first innings में 6 बार देखने को मिल चुका है तो यह जो overall ODI matches के scoring pattern है यहां से भी आप clearly देख सकते हो कि इस मैदान पर high scoring matches और medium scoring matches दोनों देखने को मिले हैं जैसे कि मैंने आपको वीडियो में पहले भी बताया था अब अगर हम बात करने toss की तो मुझे लगता है कि इस पहले one day match में जो कप्तान toss जीतेगा वो गेंदबाजी करने का फैसला ले सकता है हाला कि इस मैदान पर toss का roll बहुत बड़ा नहीं होगा pitch conditions की वज़े से लेकिन दोस्तो मुझे लगता है कि दोनों टीमों के पास क्योंकि strong betting line-up मौझूद है ऐसे में वो back करेंगी इस मैदान पर chase करने के लिए अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि पहले one day match में man gong oval blom fountain की pitch पर कौन से गेंदबाज ज्यादा effective साबित हो सकते हैं spinners या fast ballers तो जो last three ODI matches इस मैदान पर खेले गए हैं अगर हम उनके records की बात कर ले तो total 31 wickets fast ballers ने लिए हैं जबकि 17 wickets spinners को मिले हैं right arm fast ballers ने 28 wicket लिए हैं जबकि left arm fast ballers को 3 wicket मिले right arm off spinners ने भी 3 wicket लिए हैं जबकि right arm leg spinners को 12 wicket मिले और left arm spinners ने 2 wicket लिए हैं तो आप इन last three ODI matches के stats से clearly देख सकते हो कि इस pitch से तेज गेंद बाजों को ज़्यादा मदद मिलती हैं इसी वज़े से fast ballers ने spinners के मुकाबले ज़्यादा wickets भी चटका हैं क्योंकि जो man gong oval की pitch है यहाँ पे तेज गेंद बाजों को pitch से extra pace और bounce मिलता है जिस वज़े से वो ज़्यादा effective साबित होते हुए नजर आते हैं especially जो शुरुवाती overs होंगे दोनों इनिंग्स के यानि की power play overs वहाँ पे तेज गेंद बाजों को काफी ज़्यादा मदद मिलेगी उनकी gain swing भी करेगी इसके अलावा pitch से see movement भी मिलेगा तो वो यहाँ पे आपको ज्यादा effective साबित होते हुए नजर आएंगे और पूरे match में जो तेज गेंद बाज हैं वो आपको ज्यादा wicket स्टकाते हुए नजर आएंगे क्योंकि इस pitch पे जो bounce और pace है वो पूरे match में ही label रहेगा इसके अलावा spinners को यहाँ पे बहुत ज़्यादा help नहीं मिलती है उनकी gain grip और turn ज्यादा नहीं लेती है हाला कि right arm leg spinners को इस pitch से मदद मिलती है इसी वज़े से आप देख रहे हैं कि पिछले 3 ODII matches में right arm leg spinners ने 12 wickets चटका हैं तो इस match में भी दोस्तों अगर कोई right arm leg spinner खेलेगा तो वो यहाँ पर effective साबित होता हुबा नजर आ सकता है बाकी left arm spinner और right arm off spinner को इस pitch से बहुत ज़्यादा मदद नहीं मिलेगी इसलिए दोस्तों मेरा आपको overall suggestion गही रहेगा कि अगर आप fantasy 11 बना रहे हैं तो आपको अपनी playing 11 में fast ballers ज़्यादा रखने चाहिए in comparison to spinners और आप 4-1 के combination के साथ जा सकते हो जहाँ पर आप 4 fast ballers और एक spinner को अपनी fantasy 11 में रख सकते हो एक spinner में आप एक right arm leg spinner के साथ जा सकते हो अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं first ODI match के लिए दोनों टीमों की accurate predicted playing 11 के बारे में तो अगर हम सबसे पहले South Africa की playing 11 के बारे में बात कर लें तो आपको South Africa की playing 11 कुछ इस प्रकार की नज़र आएगी ओपनिंग करते होगे नज़र आएंगे विगेट कीपर Quintan Dekogg के साथ Captain Temba Bhavuma नमबर 3 पर आसकते हैं रासी वंडर डूसन नमबर 4 पर एडिन माकरम नमबर 5 पर हेंडरिक क्लासन नमबर 6 पर डेविड मिलर नमबर 7 पर मारको येंसन नमबर 8 पर केशव महाराज नमबर 9 पर कहीसो रबाड़ा नमबर 10 पर एंडरिक नोकिय नमबर 11 पर लूंगी एंगिडी आसकते हैं के बाद दोस्तों बात कर लेते हैं 1st ODI मैच के लिए इंगलेंड की प्रेडिक्टेट प्लेंग 11 के बारे में तो आपको इंगलेंड की प्लेंग 11 कुछ इस प्रकार की नज़र आएगी ओपनिंग करतों बे नज़र आएंगे फिल सॉल्ट के साथ जेसन रॉय नमबर 3 पर आसकते हैं डेविड मलान नमबर 4 पर हैरी बुरूप नमबर 5 पर कैप्टेन एंड विकेट की पर जौस बटलर नमबर 6 पर मुही नली नमबर 7 पर क्रिस वोक्स नमबर 8 पर सैम करन नमबर 9 पर आदिल रशीत नमबर 10 पर जोफरा अर्चर और नमबर 11 पर रीस टॉपली आ सकते हैं यह रहा फर्स्ट ODI मैच के लिए मैंगॉंग ओवल ब्लॉम फॉन्टेन की पिच रिपोर्ड का कम्प्लीट एनैलिसिस अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसे लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें वही पर दोस्तों आप हमें नीचे comment box में ये जरूर बताएं कि पूरा pitch report का analysis देखने के बाद आपको किस team की playing 11 ज्यादा मजबूत नज़र आ रही है और आपके हिसाब से कौन से team ये पहला one day match जीतेगी इसके इलावा cricket matches की fantasy playing 11 और cricket से जुड़ी हर छोटी बड़ी news and updates सबसे पहले पाने के लिए आप हमें telegram channel पर जरूर जोइन कर लें telegram channel का link आपको video के description box में मिल जाएगा so friends मिलते हैं आप से किसी नई और interesting video में till then take care, stay safe and good bye